हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका bitcoin duniya में। तो दोस्तों, MicroStrategy कंपनी और Michael Saylor के बारे में आज के डेट में सबको पता होगा। इनकी अगर आप बात करें तो जो टॉप हंड्रेड रिचेस्ट bitcoin एड्रेस हैं उसमें इनका जो एड्रेस है वो तीसरे नंबर पे आता है, जिस पे लगभग एक लाख चौबीस हज़ार से भी ज़्यादा जो है bitcoin होल्ड है। मतलब कि अच्छे खासे लेवल पे जो है इनके पास bitcoin है। अब यहाँ पे मैंने जो है आ, कुछ दिनों से ध्यान दिया है, अगर आप लोगों ने भी जो है इस पे नोटिस किया तो प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा कि MicroStrategy और Michael Saylor की तरफ से एक ट्वीट आता है कि इन्होंने जो है चालीस हज़ार के करीब जो है जब bitcoin प्राइस चल रहा था तो वहाँ पर जो है bitcoin को इन्होंने जो है आठ सौ या जो है एक हज़ार bitcoin buy किया, ठीक है। और जैसे इनका अनाउंसमेंट आता है उस समय bitcoin प्राइस जो चालीस हज़ार के करीब चलता है वो जो है इकतालीस या बयालीस हज़ार के करीब चला जाता है और उसके बाद जो है अचानक उसका प्राइस जो है थर्टी नाइन या थर्टी एट वाले जोन में चला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे कन्फ्यूजन होता है कि भाई ये जो MicroStrategy कंपनी है इन्हें इन्होंने जो है अभी तक बस bitcoin को बाई करने का जो है ट्वीट किया, कभी भी इन्होंने ये नहीं ट्वीट किया कि इन्होंने जो इतना bitcoin sell किया। तो ये थोड़ा कन्फ्यूजन होता है कि यहाँ पे जो है कहीं ये bitcoin को जो है आठ सौ या एक हज़ार बाई कर रही है और उससे ज़्यादा जो है कहीं वो sell तो नहीं कर रही है। तो ये डाउट हमेशा से मेरे मन में जो है कुछ दिनों से आ रहा था। अभी मीडियम डॉट कॉम पे मैंने एक आर्टिकल पढ़ा जिसमें ये जो डाउट है वो थोड़ा सा जो है कंफर्म होता हुआ दिख रहा है। यहाँ पे बताया गया जो माइक्रो सेलर है, जो MicroStrategy है, वो सीक्रेटली तरीके से जो है bitcoin को sell कर रही है। कितना bitcoin उन्होंने sell किया अभी तक इसमें यह भी बताया गया है। जो bitcoin sell किया गया उसकी जो वैल्यू है लगभग जो है तीन सौ पंद्रह मिलियन डॉलर के करीब का है। और कितना bitcoin sell किया गया है वो भी मैं आप लोग को यहाँ पे दिखाना चाहूँगा। पिछले कुछ महीने से लगभग इन्होंने 8000 से भी ज़्यादा जो है bitcoin sell किया है, ठीक है। और bitcoin को sell करने का तरीका क्या है इनका, इनका जो मेन जो एड्रेस है जो मैंने आप लोग को यहाँ पे दिखाया, ये जो इनका मेन bitcoin एड्रेस है जिसपे एक लाख चौबीस हज़ार के करीब जो है bitcoin होल्ड किया हुआ है, तो इससे ये जो है नहीं sell कर रहे हैं। ये जो इनका जो सेकेंडरी जो bitcoin एड्रेस है उसके थ्रू जो है ये sell कर रहे हैं। यहाँ पर आप देखिए इन्होंने जो एक पूरा चार्ट भी बना के अपना जो है दिया हुआ है और ये जो जो इनका सेकेंडरी एड्रेस है उसको जो है कॉइनबेस और ओके एस एक्सचेंज पे जो है ले आकर अपने bitcoin को sell कर रहे हैं, ठीक है। और ये जो आर्टिकल है इस पर आप जो है थोड़ा सा इसलिए भी विश्वास कर सकते हैं दोस्तों, जो MicroStrategy के जो स्टॉक हैं जिसको इन्होंने जो है इनसाइडर सेल्स जो इन्होंने किया है पिछले दस सालों में लगभग जो है दो सौ सत्तर मिलियन डॉलर करीब का। और पिछले जो है अक्टूबर 2012 से लेके 2020 के बीच में इन्होंने जो है 8.3 मिलियन डॉलर करीब जो है इनसाइड सेल किया है, ठीक है, इनके जो भी स्टॉक हैं। अब ये बात सही है कि गलत है ये जो MicroStrategy कंपनी और जो माइक्रो सेलर है इन्हीं को पता होगा। बाकी एक और बात बताना चाहूँगा, यहाँ पर जो BTC exchange flow address count जो इनफ्लो है वो अच्छे खासे लेवल पे डाउन हुआ और इसके पहले जब भी डाउन हुआ आप देख सकते हैं उस समय bitcoin के प्राइस में करेक्शन देखने को मिला है। आप इस चार्ट को जो है ध्यान से देखिएगा, जब भी ये जो है एड्रेस काउंट जो इन्फ्लो है वो जो है डाउन हुआ है, उसके बाद जो है bitcoin में अच्छे खासे लेवल पे जो है ड्रॉप देखने को मिला। तो सेम इस बार भी जो है ड्रॉप हुआ है, तो हो सकता है कि bitcoin में एक और करेक्शन देखने को मिल सकता है, ठीक है। बाकी टेक्निकली अगर हम बात करें तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो bitcoin का जो ये एक ट्रेंड लाइन है जिसको इस 2022 ईयर जब से स्टार्ट हुआ है तब से एक सपोर्ट जोन बना के चला, अभी जो है सेम इसके वाले जोन में और कहीं ना कहीं जो है ये ब्रेक कर चुका है। अगर वॉल्यूम नहीं आता है तो हम इसको ब्रेक करते हुए देख सकते हैं। और जिस प्रकार से ये न्यूज़ निकल के आ रही है, जो MicroStrategy कंपनी वो जो bitcoin को धीरे धीरे करके सेल कर रही है, तो उस कारण भी जो है हम लोग bitcoin में थोड़ा सा जो है ड्रॉप देख सकते हैं। और वहीं यहाँ पे जो है वॉल्यूम आना स्टार्ट होता है तो हम जो है फिर से इसका जो 100 डेज मूविंग एवरेज और जो 50 डेज मूविंग एवरेज है इसको ब्रेक करते हुए फिर हम जो है इस वाले जोन में जा सकते हैं, 44 वाले जोन में, जो कि इसका जो है एक मेजर जो रेजिस्टेंस है, ठीक है। बाकी आप लोग से मैं कहना चाहूँगा दोस्तों, ये जो जोन है यहाँ पे जो मैंने अपने जो भी कॉइन बाई कर करके मैं अपने होल्ड करके रखा हुआ हूँ, अगर bitcoin प्राइस जो है इस जो सपोर्ट जोन को ब्रेक करके 37 या 38 वाले जोन में जाना स्टार्ट होता है तो मैंने कुछ कॉइन जो है सेलेक्ट करके रखे हैं, उसको जो है अपने वॉच लिस्ट में रखा हुआ है, उनको जो है मैं आप लोग को लाइव बाई करके दिखाऊंगा, ठीक है। वो कौन कौन से कॉइन है, अगर मार्केट नीचे आता तब मैं एंट्री लूंगा तो आप लोग साथ शेयर करूंगा। और रही बात इस न्यूज़ की, तो दोस्तों देखिए मैंने आप लोग से हमेशा से कहा है कि कोई भी वेल्स अगर bitcoin को बाई करता है तो ये पहले बाई करने से पहले आपसे नहीं कहेगा कि भैया हम जो है bitcoin को बाई करने जा रहे हैं, अब आप लोग भी बाई कर लीजिए। आप लोग अपना खुद का दिमाग लगाइए, कोई भी यहाँ पे आया है बस जो है एक्यूमुलेट करने के लिए नहीं, यहाँ पे जो है प्रॉफिट बनाने के लिए आया है, ठीक है। और प्रॉफिट कैसे बनता है, अगर मुझे प्रॉफिट होगा तो कहीं ना कहीं किसी को लॉस हो रहा है, ठीक है, और किसी को लॉस हो रहा है तो कहीं ना किसी को प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है। तो ये वेल्स हैं, ये जो है बस अपना प्रॉफिट के बारे में सोचते हैं। किसी तरफ से न्यूज़ निकल के आ रही है कि भैया जो है इसने इतना bitcoin बाई किया, तब जाके आप उसको मत बाई करिए, bitcoin को मत बाई करिए। आप खुद का जो है यहाँ पे एनालिसिस करिए कि किस जोन में जो है bitcoin को सही रहेगा बाई करना, सपोर्ट जोन क्या है, रेजिस्टेंस क्या है। और किसी भी कॉइन को जैसे bitcoin के अलावा अगर आप जो है अदर जो cryptocurrency बाई करते हैं तो इस पर भी आप जो है नज़र बना के रखिए कि उस cryptocurrency का यूज केस क्या है, ठीक है। कहीं वो पंप एंड डंप तो नहीं है ना, और फंडामेंटली क्या वो काम कर रहा है, आने वाले दिनों में उसने जो है क्या क्या चीज़ें बताई हैं कि भैया जो है ये चीज़ें जो है उसमें अपडेट आने वाले हैं, तो वो सब चीज़ें जो है आप देखने के बाद ही किसी भी cryptocurrency को बाय करिए, ना कि जो है किसी वेल्स के द्वारा जो है अनाउंसमेंट आता है ये जो है इस cryptocurrency को बाय कर रहा है तो आप उसको जाके बाय कर लीजिए, ठीक है। ये सारा इन्फॉर्मेशन है दोस्तों, उम्मीद है कि आपको जो है पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करके रखे हैं तो आप लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जो दबा दीजिएगा। और नीचे डिस्क्रिप्शन में मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है दोस्तों, नीचे डिस्क्रिप्शन आप लोगों को हमारा Telegram और जो है Twitter अकाउंट का लिंक मिल जाएगा। इन दोनों को भी आप जाके जरूर से जरूर फॉलो कर लीजिएगा, जो लोग अभी तक भी इसको फॉलो करके नहीं रखे हैं। इस वीडियो में अभी के लिए बस इतना ही। जय हिंद।